Hello everyone, this is Mamta samaria Khandelwal and you are watching MSKchemistry। तो हम डिस्कस कर रहे हैं elements of group 16, 17 and 18। आज की वीडियो में हम Chlorine और hydrochloric acid के बारे में बात करेंगे और ये दोनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है Maharashtra state board में। इसमें से कोई ना क्वेश्चन जरूर फ्रेम होता है। चलिए आगे बात करते हैं, Chlorine से स्टार्ट करते हैं। So chlorine and compound of chlorine, आज का ये हमारा टॉपिक है। तो Chlorine क्या है? तो देखिए Chlorine एक गैस है, आप जानते हैं, और it was discovered by Scheele, a German Swedish. और कैसे इन्होंने डिस्कवर किया था? एच सी एल और एम एन ओ टू की रिएक्शन से। यहाँ देख सकते हैं, ये रिएक्शन आप क्लास टेंथ में रिडॉक्स रिएक्शन में भी पढ़ के आ चुके हैं, तो ये रिएक्शन आपके लिए नई नहीं है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, जो आ, इस तरह से एम एन ओ टू की एच सी एल से रिएक्शन करके यहाँ पे Chlorine गैस जनरेट की थी। आगे बात करते हैं पोटेशियम परमैंगनेट के साथ किस तरह से हम Chlorine गैस बना सकते हैं। तो के एम एन ओ फोर की रिएक्शन जब hydrochloric acid से होती है तब आप देख सकते हैं यहाँ पे K C L, M N C L two और ये Chlorine गैस निकलती है। चलो मान लीजिए आपको इक्वेशन याद नहीं रहती एग्जाम में, तो कम से कम आप इस तरह से तो लिख के आ सकते हैं कि के एम एन ओ फोर की रिएक्शन जब होती है एच सी एल के साथ, इस तरह से एरो के ऊपर लिख दीजिए और यहाँ पे लिख दीजिए C L, C L two gas formation take place. मतलब छोड़ के नहीं आइए आप, कुछ ना कुछ आंसर जरूर लिख के आइए, ठीक है। चलिए, chlorine can also be prepared by the action of concentrated sulphuric acid on a mixture of sodium chloride and manganese dioxide. अच्छा, अब देखो आप जब क्वालिटेटिव एनालिसिस करते हैं तब आप ये वाली आ, जो टेस्ट है वो लेबोरेटरी में करते हैं ना, एम एन ओ टू का ब्लैक पाउडर होता है, एच टू एस ओ फोर लेते हैं आप, आप तो क्लोराइड आयन का डिटेक्शन करते हैं ना आप, तब आपको किस तरीके की गैस दिख, दिखती है इधर, ये देखिए Chlorine गैस आपको वहाँ पे नि, नि, निकलती हुई दिखाई देती है। तो इस तरीके से ये वाला जो टेस्ट है ना, ये तो बच्चों ये वाला टेस्ट तो आप लेबोरेटरी में करते हैं तो ये तो आपको वैसे ही याद हो जाता है। तो इस तरह से हमने ये देखा कि Chlorine गैस को हम इस तरह से उसके जो जनरल मेथड्स हैं मैंगनीज डाइऑक्साइड के साथ से बना सकते हैं, के एम एन ओ फोर से बना सकते हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं डेकन प्रोसेस से। तो ये डेकन प्रोसेस क्या होता है, जब hydrochloric acid की रिएक्शन ऑक्सीजन गैस के साथ होती है सी you C L two की प्रेजेंस में, क्यूप्रिक क्लोराइड, तो Chlorine गैस हमें मिलती है। It is chlorine is manufactured by oxidation of hydrogen chloride gas by atmospheric oxygen, ठीक है। अब देखो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन तो फ्री की है, तो कंपनी वाले तो इसी को फॉलो करेंगे, है ना। जो फ्री का होता है वो उनके लिए क्या उसका जो कॉस्ट है वो कम आता है। इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस, ये भी आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं कि ब्राइन का जब इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाता है, ब्राइन क्या होता है, concentrated solution of NaCl, उसे हम कहते हैं ब्राइन। और जब उसका आप इलेक्ट्रोलाइसिस कराते हैं तो आपको क्या मिलता है, क्लोर एल्कली प्रोसेस अगर आपको याद आ रहा हो तो वहाँ पे क्लोर मतलब Chlorine गैस हमें मिलती है एनोड पे, कैथोड पे, कैथोड पे आपको मिलती है हाइड्रोजन गैस और नियर कैथोड आपको मिलता है NaOH alkali, chlor alkali process से। तो ब्राइन का जब हम इलेक्ट्रोलाइसिस कराते हैं तो बच्चा कैथोड पे आपको हाइड्रोजन गैस मिलती है और जो N, Na पॉजिटिव और OH नेगेटिव ये आपस में रिएक्ट करके बना लेते हैं NaOH वहाँ बनता है, Cl2 बनता है और H2, तीन प्रोडक्ट मिलते हैं। ये हमें क्लास टेंथ में हम ये डिस्कस कर चुके हैं। चलिए फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Chlorine, तो जैसे आपकी आप जानते हैं ये गैस है और ग्रीनिश येलो कलर की गैस है, ये पॉइजनस है, इजीली लिक्विफाइड हो जाती है, वाटर में डिजोल्व होती है और two to five times heavier than air. Okay, now chemical properties of Chlorine. देखिए ये, ये सारे आपके क्या है, मेटल्स, तो मेटल्स के साथ रिएक्ट करके क्या बनाती है, ये मेटल क्लोराइड्स बनाती है। देखो ये बच्चों ये वाली जो, अ, रिएक्शंस हैं ये काफ़ी ईजी है, ओके, और ये पूछी भी जाती है। और ये वाली very very it is very important, this equation is very important. तो देखो मेटल के साथ ये क्या बनाती है, मेटल क्लोराइड्स बनाती है। नॉन मेटल जैसे कि फॉस्फोरस और सल्फर, सल्फर के साथ ये नॉन मेटल के हेलाइड्स बनाती है। अफिनिटी टू हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के साथ इसकी अफिनिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत प्यारा लगता है इसको हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के साथ ये hydrochloric acid बना लेती है। आ, आप जानते हैं HCl अगर ड्राई स्टेट में हो तो जो हम Hydrogen chloride कहते हैं, और जब उसे वाटर में डिजोल्व किया जाता है तब उसे हम hydrochloric acid कहते हैं। इसी तरह से हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ क्या होता है, ये सल्फाइड का तो हो जाता है ऑक्सीडेशन सल्फर में, और यहाँ पे बन जाती है HCl gas. Reaction with NaC। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और इजी भी है। आपको यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, अगर एक्सेस में अमोनिया लिया हुआ है तब तो अमोनियम क्लोराइड बनेगा और साथ में नाइट्रोजन गैस बनेगी, दोनों इंपॉर्टेंट है। एक्सेस में अगर अमोनिया लिया है आपने Chlorine के साथ तो नाइट्रोजन गैस बनेगी, साथ में अमोनियम क्लोराइड बनेगा। लेकिन अगर एक्सेस में आपने Chlorine गैस ली है तो नाइट्रोजन ट्राइक्लोराइड बनता है जो कि एक्सप्लोजिव होता है और साथ में HCl बनता है। So this reaction is very important. Okay, तो चलिए आगे बात करते हैं रिएक्शन विद एल्कली। तो देखो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आता है, सीबीएसई बोर्ड में भी आता है और स्टेट बोर्ड में भी आता है आपके। तो देखिए ये वाली रिएक्शन एल्कली के साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए बात करते हैं NaOH के साथ, जो कि क्या है, कोल्ड और डाइल्यूट। तो आपको ध्यान रखना है बच्चों, यहाँ पे NaCl बनेगा और NaOCl बनेगा, ठीक है, सोडियम हाइपोक्लोराइट।
ओके, अगर आपने हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड लिया है तो NaCl बनेगा और NaClO3, जिसे हम क्या कहते हैं, क्लोराइड एंड क्लोरेट बनते हैं। तो this, these two reactions are very important. अब हम बात करते हैं Chlorine की रिएक्शन जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से होती है। तो क्लास टेंथ में जो क्लोर एल्कली प्रोसेस आप पढ़ते हो उसके नीचे ही ब्लीचिंग पाउडर होता है, ठीक है बच्चा। तो ब्लीचिंग पाउडर के फॉर्मेशन में हम यही इक्वेशन यूज करते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहते हैं हम, लाइम वाटर। उसकी जब Chlorine से रिएक्शन होती है तो सी ए ओ सी एल टू, जिसे हम ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं, का फॉर्मेशन होता है। नाउ रिएक्शन विद हाइड्रोकार्बन्स, तो Class 11 में आप ये दोनों पढ़ चुके हैं। This is substitution reaction, this is addition reaction. Oxidising property, तो ये देखिए, मतलब ये क्या करेगा, यहाँ पे देखिए एफ ई प्लस टू के स्टेज में इसको एफ ई प्लस थ्री में इसने कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे क्या है, सल्फाइट आयंस हैं जिनको सल्फेट आयंस में कन्वर्ट कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए आयोडीन है, इसको आयोडेट आयंस में कन्वर्ट कर दिया गया आई ओ थ्री माइनस में। और यहाँ पे आप देखिए सल्फर डाइऑक्साइड, इसको एच टू एस ओ फोर में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये इसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी है। कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, किसी दूसरे का तो ऑक्सीडेशन करता है और उसका खुद का रिडक्शन हो जाता है। तो आप देखिए Chlorine यहाँ पे क्या हो रहा है, सी एल टू कन्वर्ट हो रहा है सी एल माइनस में, तो इसका खुद का रिडक्शन हो रहा है। ब्लीचिंग प्रॉपर्टी, तो आप तो जानती हैं Chlorine ब्लीचिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो ये क्या करता है, एच टू ओ यानी कि मॉइस्चर से रिएक्ट करके, जैसे कि it in the presence of moisture for bleaching, H C L और एच ओ सी एल बनता है। तो एक्चुअली ये जो एच ओ सी एल है ये फिर, अ, डिकम्पोज हो जाता है एच सी एल, और ये जो आपको ऑक्सीजन दिख रही है ना, इस नेसेंट ऑक्सीजन की वजह से ही इसका क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर होता है और इसकी ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है। तो बच्चों ये क्वेश्चन बोर्ड में पूछा जाता है, ये वेजिटेबल मैटर और कलर्ड ऑर्गेनिक मैटर को मॉइस्चर की प्रेजेंस में क्या करता है, कलरलेस कर देता है। ब्लीचिंग प्रॉपर्टी तो यही होती है। तो कलर्ड ऑर्गेनिक मैटर को Chlorine के साथ, अब यहाँ पे Chlorine के साथ क्या होता है, एक्चुअली मॉइस्चर होना चाहिए, तब आपकी ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये जनरेट होगी, ठीक है। तो कलरलेस ऑर्गेनिक मैटर इधर जनरेट हो जाता है, तो ये इसकी ब्लीचिंग प्रॉपर्टी है। अब हम बात करते हैं यूजेस। तो यूजेस में देखिए purification of drinking water, swimming pool में आप जाते हैं काले काले होके आते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें डिजोल्व Chlorine रहती है, इसमें डिसइंफेक्शन की प्रॉपर्टी भी होती है। Extraction of metals like gold, in the manufacture of dyes, drugs, इसमें यूज़ किया जाता है। अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन है, name the two gases used in war. तो ये जो आपको गैसेस दिख रही है ना, ये सारी सारी जो किसकी वजह से, किससे बनती है, Chlorine से। Phosgene, tear gas and mustard gas, ये सब Chlorine से बनाई जाती है और ये जो गैसेज हैं वो वॉर में यूज हुई थी। Give the reason for bleaching action. तो इसमें हमने देखा पिछली बार कि मॉइस्चर, मॉइस्चर की प्रेजेंस में Chlorine क्या करता है, एच ओ सी एल में बन जाता है, एच ओ सी एल से नेसेंट ऑक्सीजन जनरेट होती है, उसी की वजह से इसकी क्या होती है, ब्लीचिंग प्रॉपर्टी है। तो इन दोनों के आंसर्स हमने कर लिए हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, ब्लीचिंग Chlorine जो Chlorine से जो ब्लीचिंग होती है वो परमानेंट होती है, इसलिए स्ट्रॉन्ग ब्लीचिंग, ये एक strong bleaching and oxidising agent है, इसलिए जो सॉफ्ट कपड़े होते हैं उनके लिए हम इसको यूज़ नहीं करते हैं। अब बात करते हैं Hydrogen chloride की। ये तो बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसलिए इसको जरूर करके जाना आप एग्जाम में। तो जानते हैं क्या है, ये एसिड है। ड्राई स्टेट में तो इसको हम Hydrogen chloride कहते हैं, और जब इसमें वाटर मिला होता है तो इसे हम hydrochloric acid कहते हैं। तो प्रिपरेशन कैसे होती है, सोडियम क्लोराइड की रिएक्शन जब सल्फ्यूरिक एसिड साथ होती है तो एच सी एल बनता है, और साथ में सोडियम का सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। तो इस तरह से मतलब इसको कैसे बना सकते हैं, Hydrogen chloride is prepared by heating sodium chloride with concentrated sulphuric acid. अब देखो फिजिकल प्रॉपर्टी, आप सब इसको लेबोरेटरी में देखते हैं, फ्यूमिंग एजेंट है ये, इसमें से हाईली कोरोसिव इन नेचर होता है, it is highly soluble in water, it can be easily liquefied. Hydrogen chloride is a colourless and pungent smelling gas. Hydrogen chloride की बात हो रही है बेटा, और जब ये एच सी एल, इसको तो Hydrogen chloride कहते हैं, और जब ये वाटर में मिल जाता है तब इसे हम क्या कहते हैं, hydrochloric acid. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं एसिडिक प्रॉपर्टी। तो आप तो जानते ही वाटर में डिजोल्व किया जाता है तो ये एसिडिक प्रॉपर्टी शो करता है, स्ट्रॉन्ग एसिड है ये। पीएच भी इसका अगर वन मोलार एच सी एल है तो इसका पीएच अराउंड होता है जीरो। रिएक्शन विद एन एच थ्री, तो एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है, अमोनियम क्लोराइड बनाता है। रिएक्शन विद नोबल मेटल, तो देखो छोटी क्लासेस में आपने पढ़ा होगा एच एन ओ थ्री का वन पार्ट और थ्री पार्ट जब हम एच सी एल के लेते हैं तो एक्वारेजिया बनता है। एक्वारेजिया क्या होता है, जो नोबल मेटल होते हैं गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर, इनको अपने आप में डिजोल्व कर देता है ये। ठीक है, तो ये रिएक्शंस आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये आपको reaction with noble metal when three parts of hydrochloric acid and one part of concentrated are mix, aqua regia is formed. तो आप आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो please subscribe our channel, hit the bell icon. Thank you for watching MSKchemistry.